Unacademy. Let's crack it.
कुछ समझना है हमें ये fractional reserve banking वगैरह के बारे में। जब भी आप बैंकों में पैसा डिपॉजिट करते हैं वो दो प्रकार का होता है। एक होता है करंट अकाउंट और सेविंग अकाउंट। ये ऐसा है कि आप जब मन चाहे बैंकर को बोल सकते हैं कि मेरा पैसा वापस करो, there is no penalty on already withdrawal. वक्त से पहले पैसा निकाल दिया तो आप पे कोई जुर्माना नहीं लगेगा। और ऐसी जो डिपॉजिट्स होती है करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, उसको हम बोलते हैं डिमांड डिपॉजिट्स। सामने कुछ होती है फिक्स्ड डिपॉजिट, मतलब एक साथ में पैसा रखो तीन साल पाँच साल के लिए अच्छा ब्याज देंगे। रिकरिंग डिपॉजिट्स मतलब हर महीने मेरी सैलरी से मान लीजिए दस हजार काट के उसका फिक्स डिपॉजिट कर देना, ऐसा कुछ। तो यहाँ पर यह होगा कि उसने आपको बोला है थ्री इयर्स के लिए लॉक हुआ है, वक्त से पहले आप पैसा निकालने जाओगे एक साल के बाद तो क्या होगा, बैंकर आप पे पेनल्टी चढ़ा देगा या आपको जितना ब्याज देना था उसमें कुछ पैसा वो कट कर लेगा for penalty for early withdrawal. तो ऐसी जो चीज़ें होती है उसको हम बोलते हैं टाइम डिपॉजिट्स। दूसरी आप कंसेप्ट समझो, लिक्विडिटी क्या होती है कि सपोज आपको मकान आपके पास है, आपकी एसेट है, अगर आपको उसको बेचना है तो it will take more time, क्योंकि घर देखने दस लोग आएंगे, फिर उनको अच्छा है बुरा है वो और पच्चीस जगह देख रहे हैं, सो इट टेक्स टाइम, तुरंत आप बेच नहीं सकते। ऑन द अदर एंड आपके पास गोल्ड है तो अभी के अभी एक घंटे में आप सेल कर सकते हैं, कोई ना कोई पॉन शॉप, ज्वेलरी शॉप वगैरह कंपनियों में आपको मिल जाएगा उसको खरीदने वाला, तो वो ज़्यादा लिक्विड है। तो उसी प्रकार यहाँ पर आप समझो कि जो डिमांड डिपॉजिट है वो ज़्यादा लिक्विड है, क्योंकि आप मन चाहे तब उसको हाथ में निकाल सकते हैं। अब प्रश्न ये है कि बैंक ने आपसे डिपॉजिट लिया है और वही पैसा बैंक अदानी को लोन में दे रहा है, तो क्या वो आपकी डिमांड डिपॉजिट्स जैसे कि करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, उसको भी वो लोन में देगा? जवाब है हाँ, अगर उस बैंकर ने fractional reserve banking मॉडल अपनाया है तो वो आपका करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट का डिपॉजिट भी अदानी को लोन में दे सकता है। लेकिन अगर उसने Full Reserve Banking सिस्टम अपनाया है तो फिर वो बैंकर आपके करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट का पैसा किसी को लोन में नहीं देगा। तो ये दो सिस्टम में ये फर्क होता है। इंडिया में हम लोग fractional reserve banking सिस्टम अपनाते हैं, आपके करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट का पैसा भी लोन में किसी को दिया जा सकता है। आगे दूसरा प्रश्न, अच्छा तो आपकी जो टाइम डिपॉजिट थी जैसे फिक्स डिपॉजिट, रिकरिंग डिपॉजिट, क्या उसको बैंकर किसी को लोन में दे सकता है? जवाब है हाँ, तो वो तो दे ही सकता है ना भाई, तो वो तो Full Reserve Banking होगा तो भी दे देगा, fractional reserve banking होगा तो भी दे देगा। अब प्रश्न, इससे बैंकर इकोनॉमिक ग्रोथ में कितनी मदद कर सकता है? क्योंकि इकोनॉमिक ग्रोथ मतलब क्या है, जीडीपी में बढ़ोतरी होनी चाहिए। वो कब बढ़ेगी? जब पब्लिक को दे दनादन लोन मिले, उससे वो शॉपिंग करे, उसके चलते डिमांड बढ़े, कंपनियों का प्रोडक्शन बढ़े। ये सब कब हो सकता है? जब बड़ी मात्रा में लोन में पैसा घुमाया जाए। तो वो तो तभी हो सकता है ना जब current account, saving account, fix deposit, recurring deposit, सब कुछ सब कुछ पैसा डिपॉजिट का अगर लोन में घुमाएंगे तभी ये होगा। और वो कब संभव है, व्हेन इट इज पॉसिबल, जब fractional reserve banking मॉडल अपनाया जाए।
Full reserve banking में तो हो नहीं सकता, क्योंकि करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट का पैसा तो वो लोन में देगा नहीं, इसे फिक्स डिपॉजिट का देगा तो, तो क्वांटिटी कम हो गई ना, तो अपने आप वो इकोनॉमिक ग्रोथ में बहुत ज्यादा बैंकर मदद नहीं कर पाएगा, इट विल बी लेस. तो ये भी सिंपल सा कंसेप्ट है, हैंडआउट में दिया है, दो तीन बार हाथ से लिख दो, समझ नहीं आ रहा है तो ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। आगे ये तो हमने पॉजिटिव बात करी कि भाई बहुत बढ़िया है, इससे इकोनॉमिक ग्रोथ में मदद मिलेगी जब भी हम लोग fractional reserve banking सिस्टम अपनाते हैं जो ऑलरेडी इंडिया में अवेलेबल है। अब दूसरा प्रश्न, अगर जो बैंक रन हो गया, जैसे पंजाब महाराष्ट्र कोऑपरेटिव बैंक में पैसा डूब गया लोन में जिनको दिया था और पब्लिक फिर लाइन में खड़ी हो गई कि हमको पैसा वापस करो, तो ऐसा अगर बैंक रन हो जाता है, जब अचानक से सारे लोग अपना डिपॉजिट वापस लेने आते हैं, तो क्या बैंकर स्टेबिलिटी, स्थिरता निभा पाएगा? तो Full Reserve Banking में थोड़ी ज्यादा निभा पाएगा। क्यों? क्योंकि उसने करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट तो किसी को लोन में दिया नहीं, तो वो पैसा अवेलेबल है, तो थोड़ा स्टेबल रहेगा। जबकि Fractional Reserve Banking में क्या वो सारा पैसा है वो लोन में देके बैठा है, सिवाय कि C R R S L R में थोड़ा इधर उधर पैसा उसका लॉक हो, तो इसलिए वहां पर बैंकर की स्टेबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है। तो ये नेगेटिव एस्पेक्ट भी है Fractional Reserve Banking का।
मैं आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ने अपनी प्राइसेस बहुत ज़्यादा रिड्यूस कर दी हैं। दोस्तों, Unacademy का 15 मंथ UPSC CSE Subscription अब मात्र उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में अवेलेबल है, which not only covers prelims but also helps you prepare for the mains examination. इसमें आपको मिलेगा unlimited access to batches, comprehensive study material, one on one mentorship और प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज भी। तो दोस्तों, देर मत करिए because this is the lowest pricing you will get for such a premium course. इस कोर्स को सब्सक्राइब करने के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, तो अभी जाइए और सब्सक्राइब करिए।